हेलो अल जो गेम अपना अप्ता बगना रोत तो 2010 साली धालेले वर्ल चेंपेंशिप फाइनल मदला दूसरा गेम आहे खेर्णारे खेर्डवे 15 बाजुला विश्वनातन आनन काड़ा बाजुला वैसलीन टोपालो तर हाएक क्लासिकल एंड गेम आहे जा मदे विश्वनातन आननने एंड गेम मदे कशा चाली रसा वया आणि कशा पद्धती ने सामना आपले बाजुला फिरवावा हे दाखुन दिलेलाए तर दावाची सुर्वाग आनननने के लिए d4 उत्तर आले नाइट f6 c4 e6 नाइट f3 d5 g3 dxc4 बिशब g2 a6 नाइट e5 c5 नाइट a3 cxd4 नाइट c4 बिशब c5 कैसल बाई वाइट कैसल बाई ब्लाक बिशब d2 नाइट d5 मंजे आजुन परहें तो दोनी खेलाडू है आप अपले पीसेस एक्टिवेट करता है फार काई आकरमक्यों फार काई वेगडी चाल आजुन तनी खेलेली नहीं है नाइट d3 बिशब a7 बिशब a5 क्वीन e7 करन या उन्टा ने वजिर और ती हला के लेला मनुँ वजिर हलावला क्वीन b3 रूप b8 क्वीन a3 अनि आनन जो आ है तो क्वीन एक्टेंज चेंज ची ओफर देतो है जी क्वीन टेक्स a3 ही चाल खेलन पपालों ने एक्सेप्ट के लिले ले बिशब टेक्स सोरी बी टेक्स a3 नाइट f6 नाइट e5 रूप e8 रूप c2 बी 6 बिशब d2 बिशब b7 आता से तुम्हीं पाहिल अथर टोप आलों ने आपले दोनी उन्ट क्यों बिशब पेर जाला मन्टा ती आनन चा राजा चा डाइगोनल सवर दी सेट के ल ब्रेक के लिए पुर्ची तालों थी h5 रूप c4 नाइट e3 हत्ती वर्थ यान्य उन्टा वर्थ ट्रैप आहे पनुन बिशब टेक्स e3 अननन ने गोडा मारला डी टेक्स e3 बिशब f3 g6 रूप टेक्स b6 बिशब a7 रूप b3 रूप d4 रूप c7 बिशब d8 रूप c5 बिशब d6 रूप टेक्स a5 रूप c8 रूप c8 गींग g2 आननन ने गाला हत्ती इथुन चेक दिऊने याची काल जी गेतले लिए रूप c2 बनुन टोपलोव ने प्यादावरती हल्ला के लिला है जला आननन ने उत्तर दिले ए3 रूप a2 नाइट बीफोर बीटेक्स a4 बिशब टेक्स b4 एटेक्स b4 नाइट डी5 बीफाइव अनि याँ प्यादावरती गोडा आनि हत्तियासा डबल आटेक होता बनुन आननने ते प्यादे पुढे गेतले आणि ताला प्रोटेक्शन दिलेला है पुर्ची चालोथी रूप c4 ही चुकी ची चाल ठरली कारण याँ चाली मोडे आनननने रूप c4 ही चाल खेलून लगेच हत्ती एक्षेंज करने ची ओफर दिलीजी टोपलोव ने एक्सेप्ट क हत्ती चा सपोर्ट आसले आ मुले ते मारन देखिल शक्या नही या अनि ही चुकी ची चालोथी जितुन खरतर डाव फिरावला गेला ती चाल पुणा दाखो तो आनननने खेलली चालोथी b5 जाला टोपलोव ने उत्तर दुले रूप c4 ही चाल चुकी ची ठरली कारण या चाली नंतर आननने लगेश रूप एक्स्चेंज केले आनि हे प्याद जे उत्ते पास्पॉन मदे कन्वर्ट केले रूप टेक्स एफोर रूप टेक्स एफोर बिशप टेक्स दी फाइव आनननने आथा गोडा देखिल मारला मंजे तुम्चा लक्षा ताला सिल कि आता गो पालो आता अडचन इच्छा पडलेला है पुर्ची चालो थी 8xd5 दुसरा कोंटा ही ओप्षन ना उता आनननने खळलेली चालो जी बिशिक्स त्यानने आपेक्स प्रावने प्याद पूर्ण डखलेला सुरुवात केली रूप एट बिशेवन पन आननन चा आता या प्या राजाही थानून या प्यादा वरती हाल्ला खेलेला है d4 जला आननने उत्तर दिले king e4 आणी टोपालो ने आपली हार मान्य केली कारण आता तेने कोंटी ही चाल खेलली तरी ही आननन जो आहे तो राजाने आदी ही दोन प्यादी मारेल समझा हे प्यादा पूर्ण गेतला तर हे प्यादा मारेल आता काहितरी रेंडम छाल खेला विसलागेल मढ़ूं कदची टोपालो ने राजा ही थे गेतला तर हे प्यादा मारला जाई आणी आता आशी परिस्थितिया है की आननन कड़े एक, दोन, तीन, चार आणि पाच, तर टोपालो कड़े तीन अस प्या आशी जरी कही परिस्थिती आली तरी ही सगड़े PCS एक्षेंज केला नंतर आता टोपा लोला कही तरी चाल खेला भी चलागेली आसती पन आता तुम्ही जा बगितला त्याचा कड़े कोंटी चाल शिलक नहीं है करने तैने समदार आजा जरी जवल आने जा प्रयातना केला त दरी ही आशी कहीशी परिस्थिती बोर्डो निर्मान हुँ शकते जित है आता आनन हे प्यादत प्रोटेक करना रच पन त्याच बरवर आपले राजाने कि बाकीची प्यादी देखिल मारू शकतो आणि मनुनाच किंग E4 या चाली नंतर टोपा लोने आपली हार मान्य केल या कारण आननंकडे एक्सराप प्यादी होती आया होब तुम्हाला राद आगैम आवडला आसेल आवडला आसेल जरूर शेयर करा, याडा आवा मदे देखिल आननन हे दाक्वन दिला की फार काही आकरमक क्यो फार काही रिस्की चाहली न खेलता हड़ावाड़ एक एक झाल झाल